दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप लोगों को PNB समेत 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, dividend and buyback announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है श्रेयांस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 192 रुपीस के ऊपर में चल रहा है और कंपनी ने यहाँ पे फाइनल डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.50 रुपीस का एंड उसके साथ साथ यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया है 2.50 रुपीस का। टोटल हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको पांच रुपए का डिविडेंड मिलने वाला है। इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्ड ऑफ अगस्त की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1397 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेकंड ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेकंड ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हनीवेल ऑटोमेशन लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 43,312 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्ड ऑफ अगस्त की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है West Coast Paper Mills Limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 482 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो नाइन्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है भारत बिजली लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 3662 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर्टी रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्स्थ ऑफ सितंबर की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सिक्स्थ ऑफ सितंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है अदानी पोर्ट्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 728 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है विवांता इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस सिक्स रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू फोर के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के चार स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपके जो चार स्टॉक्स हैं वो पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस स्टॉक बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है इंडिया मार्ट लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2890 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी ऑफ जुलाई को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस रहने वाला है वो बायबैक को लेकर रहने वाला है। आपको दो चीजों का ध्यान रखना है, अगर कंपनी टेंडर ऑफर के थ्रू बायबैक अनाउंस करती है तो काफी अच्छी बात है और साथ ही साथ में जो बायबैक प्राइस होना चाहिए वो उसके करंट मार्केट प्राइस से एटलीस्ट 25 टू 30% अप का होना चाहिए। अगर ये दोनों चीजें मैच कर जाती है कंपनी तभी स्टॉक में हमें एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है PNB गिल्ड्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 65 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड को लेकर रहने वाला है। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है एजिस लॉजिस्टिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 359 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है थर्ड ऑफ अगस्त को एंड इस बोर्ड मीटिंग का भी जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड को लेकर रहने वाला है। अब इन दोनों डिविडेंड बोर्ड मीटिंग्स वाले स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा एंड अगर ये दोनों में से किसी भी स्टॉक ने अपनी डिविडेंड हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली काफी अच्छा डिविडेंड अनाउंस किया तो डेफिनेटली उस स्टॉक में हमें एक शानदार रैली देखने को मिल जाएगी। तो जरूर से इन तीनों बोर्ड मीटिंग्स वाले स्टॉक्स को जो है अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर इतना ही। यही 10 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, dividend and buyback announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.